बागलुंग मा पहिलोर दोसरो चरण को कोरोना को खुब लगाई सके पनी अजे PCR मेसिन को बेवस्थापन हुना सके को छैना सरकार ले धोलागीरी अस्पताल मा कोरोना को परिच्छन गरने PCR मेसिन इस्थापना गरने नड़े गरी पनी अजे सम्मा उपकरन जड़ान गरना न सके को हो प्रयक साला इस्थापना गरने नड़य भयको 9 महिना बिती सक्ता समेट PCR प्रयक साला नेर्माण भयको छै न गत असर बार गते सरकारले धहुलागीरी अस्पताल मा PCR प्रयक साला राखेर बागलूंग में कोरोना परिच्छन गरने नड़य गरेको ठीयो गोरोना को दोस्रो लहर का बिरामी हरू बर्दे जादा इस्थानी हरू त्रस्चित बनी रहे का छन। परोड लागने भाई पनी प्रएक साला बेवस्थापन को लागी पर्याप्त बजेट न भाई पछे PCR ले बेवस्थापन को लागी गंड की प्रदेश सरकार ले 40 लाग बिनियोजन करेको थियो। बागलूंको लागी खरिद गरने भनियेको PCR मेशिन सरकार ले बजेट धिला पठाई दिदा अन्ने जिल्लामा गएकाले काम गरना समस्थापन समितिले जना आएको छ। PCR को बारे मा हो आमरो चाने PCR को लागी पैसा चाने अलोकेशन करेशा तरह अलोकेशन तो गर्यों तो नी कागास मा अलोकेशन करेशन तो पठाउं तरह ताइम में पठाई ने ते वागलूंक मा कोरोना संक्रमित बिरामी को संख्या बढ़ दे गए पनी बिरामी को स्वाब पोखरा लई जानू पर्ने र केही दिन सम्म रिपोट कुर्णू पर्ने बाद देता छ। बागलूंग बाट राजेस्चंद्र राजफंडाली कुरी पोट।